नमस्कार दोस्तों, बड़ी न्यूज़ में आपका स्वागत है। होप करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ये वीडियो स्पेशली उन बच्चों के लिए है जिनका लेटरल में इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाया, किसी कारण बस, किसी का इंग्लिश वीक हुआ होगा इस वजह से नहीं हो पाया, किसी का रैंक बहुत पीछे आया और उसको उम्मीद नहीं है कि कॉलेज मिलेगी। और बहुत बच्चे ऐसे होंगे जो अच्छे कॉलेज की तलाश में होंगे, तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा दुखी हो रहे होंगे कि भाई मुझे तो कॉलेज मिल नहीं रही है इस बार, अब करना क्या है। देखो, अगर तुम्हें कोई सा भी कॉलेज मिल रहा है, गो विद that college, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सारे कॉलेज सेम है, ठीक है। अगर तुम्हें कोई सा भी बिहार का कॉलेज मिल रहा है तो तुम्हें लेना चाहिए एडमिशन, और अगर तुम्हें बीटेक करने का मन भी है तो। ये पहला सवाल उन बच्चों के लिए जिनका रैंक पीछे है और उन्हें कॉलेज मिलेगा, लेकिन कोई पूरा नया सा कॉलेज और उतना अच्छा कॉलेज नहीं, बट कॉलेज सब सेम ही है, कोई दिक्कत नहीं, अच्छा बुरा नहीं होता है। तो वो दुखी होगा कि हम ले या एडमिशन या फिर से ड्रॉप करके एक साल तैयारी करें, तो कोई फ़ायदा नहीं है उस एक साल की तैयारी के लिए। अगर तुम्हें गोपालगंज मिल रहा है या फिर तुम्हें भागलपुर, अगले इस साल गोपालगंज मिल रहा है, अगले साल भागलपुर मिल जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक साल वेस्ट करने का कोई प्रॉब्लम, कोई वो नहीं मिलेगा तुम्हें, फ़ायदा नहीं मिलेगा, क्योंकि कैंपस तो कहीं पे भी नहीं है, ठीक ना। ये याद रखना कि उस कैंपस की जो कल्पना कर रहे हो वो बिहार में किसी भी कॉलेज में नहीं है कि भाई हम तीन साल चार साल कॉलेज में पढ़ाई किए, कंपनी आएगी और हमें ले जाएगी, तो एमआईटी से लेके भागलपुर से लेके गया किसी में भी नहीं है, ठीक है। सभी बच्चे खुद से ही हाथ पैर मार के लेते हैं। और जो कॉलेज और यूनिवर्सिटी करवाती है प्लेसमेंट, वो मत पूछो क्या करवाती है, मैं बोलना ही नहीं चाहता हूँ पब्लिक डोमेन में उसको, ठीक है। अब जिनका बिल्कुल नहीं हुआ उनके साथ मेरी सिंपथी है। एक बड़ा अच्छा पोएम मैंने अभी कुछ टाइम पहले सुना और मैं चाहता हूँ कि तुम लोग भी उस पोएम को सुनो। मैंने तुम्हारे लिए ये पोएम मैं एक बार रिसाइट कर रहा हूँ, बहुत अच्छी पोएम है। पोएम कहता है, लोहा जितना तपता है उतनी ही ताकत भरता है, लोहा जितना तपता है उतनी ही ताकत भरता है, सोने को जितनी आग लगे वो उतना प्रखर निखरता है, हीरे पर जितनी धार लगे, हीरे पर जितनी धार लगे वो उतना खूब चमकता है, सूरज जैसा बनना है तो सूरज जैसा जलना होगा, सूरज जैसा बनना है तो सूरज जैसा जलना होगा, नदियों सा आदर पाना है तो, नदियों सा आदर पाना है तो पर्वत छोड़ निकलना होगा, और हम महादेव के बच्चे हैं, और हम महादेव के बच्चे हैं, क्यों सोचे राह सरल होगा, हम महादेव के बच्चे हैं, क्यों सोचे राह सरल होगा, कुछ ज़्यादा वक्त लगेगा पर संघर्ष ज़रूर सफल होगा। क्या कहती है इस पोएम में, और ये बिल्कुल सही है। आज जो तुम्हें लग रहा है कि हमारे साथ नहीं, हमारा नहीं एग्जाम का रिजल्ट हुआ तो तुम बहुत परेशान हो, तो ये एक कॉमन नेचर है, हर एक इंसान के साथ होता है। हम, मैं भी तुम्हारी जगह पे रहता हूँ, मैं भी किसी चीज़ में जब मुझे असफल हो जाता हूँ तो ऐसा ही सोचता हूँ कि कहाँ पे कमी रह गई। तो एक है कि कहाँ पे कमी रही देखो और सुधार करो, जब तक सफल ना हो जाओ नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम, और कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती। ये हरिवंश राय बच्चन जी का एक पोएम ऐसा ये भी है। क्या मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर तुम्हारा नहीं हुआ तो तुम अपने आप को फॉर्चुनेट समझो कि तुम्हें तुम्हारी राह सरल नहीं है, तुम्हें और स्ट्रगल करना है। और जब तुम और स्ट्रगल करोगे तो तुम्हारे अंदर का जो पोटेंशियल है वो बाहर निकलेगा। स्ट्रगल जितनी ज़्यादा होती है पोटेंशियल उतना बाहर निकलता है। जिसने जीवन में स्ट्रगल नहीं किया वो फॉर्चुनेट नहीं है। मैं उसको फॉर्चुनेट नहीं मानता। मैं समझता हूँ कि भगवान तुम्हारे साथ नाइंसाफ़ी कर रही है कि तुम्हें स्ट्रगल करने का मौका नहीं दे रही है, क्योंकि स्ट्रगल करने से ही तुम सीख सकते हो, उड़ान भर सकते हो। क्योंकि जब कोई चिड़िया जो वो होती है, मतलब तितलियाँ होती हैं ना, उसको अपने पंख को जो होता है वो जब वो अंडे से बाहर निकलते हैं उसे बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। और आउटकम क्या होता है, ये एक एक्सपेरिमेंट है कि एक साइंटिस्ट ने इस एक्सपेरिमेंट को फर्दर वो किया था कि एक वो कहा कि तितली के अंडा, तितली को अपने अंडे को तोड़ने में बहुत मेहनत लगती है, तो ऐसा करते हैं कि उस अंडे को पहले मैं ही ब्रेक कर देता हूँ। उसने खुद से उस अंडे को ब्रेक करके तितली को बाहर निकाल दिया। बाद में मालूम चला कि वो तितली उड़ नहीं सकी, लेकिन जो तितली अंडे को खुद से ब्रेक करती है उसके अंदर एक इनर पोटेंशियल जग जाता है और वो उसको उड़ने में मदद करती है। इसीलिए अगर लड़ने, अगर तुम असफल हुए हो इस बार, असफलता का मेरा, मैं, मैं असफल नहीं मानता हूँ किसी को भी। मैं, मैं मानता हूँ कि तुमने, तुम्हें एक बार और सीखने को मिलेगा। कुछ गलतियां हुई होगी, कुछ भगवान कुछ और चाह रहे होंगे, डेस्टिनी डिसाइडेड होती है कहाँ पे जाना है जीवन में, इसलिए इतना घबराने की जरूरत नहीं है। अब करना क्या है तुम्हें, इस बात को ध्यान से सम-, समझना। अगर तुम इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल के बच्चे हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स के बच्चे हो या किसी भी ब्रांच के हो और तुम्हारा सपना है कि तुम किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करो, प्रिपरेशन करो, एक साल मौका है, एक साल तुम जेई का तैयारी शुरू कर दो, किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन नहीं, नहीं लेने की जरूरत है, कोई फायदा नहीं है। तुम जेई की तैयारी में लग जाओ, जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हो तो उसकी तैयारी में लग जाओ। क्लासेस लेना है, ऑनलाइन क्लास ले है, ऑफलाइन क्लास लेना है, जिस शहर में रह रहे थे उसी शहर में रहो, जहाँ घर पे रहना है घर पे रहो, ऑनलाइन पढ़ाई करो, एक साल कंप्लीट अपने कोर सब्जेक्ट को दे दो, जेई का सब्जेक्ट जो होता है। और ये तुम्हें काम देगा कॉलेज में। अब मान लेते हैं कि अगले साल अगर तुम्हारा बीटेक हो जाएगा तो वहां पे भी काम देगा, क्योंकि तुम्हारे फाइनल ईयर आते आते तुम्हारे हाथ में जॉब हो जाएगी। इतनी आसानी से जॉब नहीं मिलती है, ठीक है ना। तो जॉब चाहिए तो तुम हर एक साल का यूटिलाइज करना है। कॉलेज के बाद एक साल दो या कॉलेज से पहले एक साल दो, जॉब लेने के लिए यही चीज़ें हैं। तुम उस लेवल में तुम्हारी तैयारी हो जाएगी कि तुम जब कॉलेज जाओगे तो तुम्हें सेमेस्टर में उतने खास मेहनत करने की जरूरत नहीं होगी, तुम्हें सब पता रहेगा, इन डेप्थ पता रहेगा, ठीक है। अगर तुम जेई का एस्पिरेंट नहीं हो, तुम किसी प्राइवेट सेक्टर में जाने की तैयारी कर रहे थे, IT software industry में जाने की तैयारी कर रहे थे, तो तुम्हें लगेगा कि एक साल वेस्ट क्यों करें, किसी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं। लेकिन मुझे लगता है कि अगर प्राइवेट को अगर तुम अफोर्ड कर सकते हो, पैसा है तुम्हारे पास और तुम प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हो, IT sector में जाना चाहते हो, तो तुम जा सकते हो प्राइवेट कॉलेज में।
अदरवाइज तुम क्या कर सकते हो, का, काफ़ी सारे छः महीने या आठ महीने का जो होता है कोडिंग का कोर्सेस होते हैं, जैसे स्केलर्स एकेडमी है और भी बहुत सारे निकालते हैं वो। अगर तुम कमेंट करना तो मैं कभी होगा तो उसके पे भी एक वीडियो बना दूंगा। वो छः सात महीने का कोडिंग निकालता है, जिसमें अगर तुम फ्रंट एंड डेवलपर बनना चाहते हो तो कंप्लीट फ्रंट एंड डेवलपर का पैकेज रहता है, बैक एंड डेवलपमेंट होता है, फुल स्टैक डेवलपर होता है, डेटा साइंस का होता है। इस तरीके का उसके पास छः से आठ महीने का कोर्स होता है। कॉलेज इन करने से पहले ये कोर्स तुम करके जाओगे तो तुम्हारे पास क्या होगा, एक बैकबोन रहेगा कॉलेज में तुम्हें ये सफलता दिलाएगी प्लेसमेंट के लिए, ठीक है। अब जो भी बच्चे सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हो, किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन मत लेना। बीटेक करना है करना है ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक ना। नहीं हुआ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगले साल देंगे, ठीक ना। तब तक हम अपने बेस को तैयार करेंगे, ये हो सकता है। या अगर तुमको लगता है कि तुम जेई की तैयारी कर चुके हो ना, तो तुम किसी गेट की तैयारी स्टार्ट कर देना अभी से। अगले साल एग्जाम देंगे बीटेक का, लेकिन अभी से गेट के लेवल की पढ़ाई स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो इससे फायदा क्या होगा, जब तुम बीटेक में जाओगे तो तुम्हारा इंजीनियरिंग सर्विस भी लक्ष्य बन सकता है कि तुम्हें लगेगा कि नहीं यूपी, यूपीएससी का इंजीनियरिंग सर्विस ही क्यों ना करे, क्योंकि तुम्हारे बेस इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि तुम्हें ईएससी के क्वेश्चन समझ में आने लगेंगे। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ डेस्टिनी डिसाइड होती है, इसलिए घबराने की जरूरत नहीं है। काम डाउन रहो, नहीं हुआ कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तुम अपनी प्रिपरेशन को जारी रखो, जो प्रिपरेशन कर रहे हो उसको जारी रखो, ठीक है। तो best wishes to everyone, confident रहो और पॉजिटिव रहो, क्योंकि पॉजिटिविटी जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you guys.